रिलेशन्शिप विफ पाकिस्टान इस वेरी गूड वान। था इफर्टों जो बयान आपने अभी अभी सुना वो डॉनल्ड ट्रम्प का था जैसे कि आप सभी को पता होगा डॉनल्ड ट्रम्प इंडिया के दोरे पर है और आज अपने बयान में डॉनल्ड ट्रम्प ने प टेरिरिस्ट को खतम करने के लिए वहाँ बैठे वे बहुत से लोगों को शायद समझ नहीं आया लेकिन वहाँ बहुत से लोग तालिया बजाने लगे जिस पाकिस्तान मुल्क के नाम पर लोग नफरत करते हैं उसी नाम पर लोग तालिया बजाते वे दिखें शायद उनको डॉनल्ड टरम्प की बात समझ नहीं आई जहां टॉनल्ड टरम्प ये कहना चाह रहे थे कि पाकिस्तान मुल्क हमारा साथ दे रहा है टेरिस्ट और्गनाइजेशन को खतम करने के लिए जैसे कि हम सबी को पता है इंडिया की पॉलिटिक्स जादतर वोट इस नाम पे मांग जाते हैं कि पाकिस्तान से हमें लड़ना है पाकिस्तान के आतंगवादियों से हमें लड़ना है लेकिन वहीं ये बयान ये थाबित करता है कि पाकिस्तान खुद आतंगवाद के खिलाफ और जो असल आतंगवादी है वो अपनी अपनी कंट्रियों के पॉलिटिकल रीजन्स की वज़े से हैं इंडिया पे कोई हमला होता है तो इल्जाम पाकिस्तान पे लगता है और पाकिस्तान पे कोई हमला होता है तो इल्जाम इंडिया पे लगता है तो डॉनल्ड ट्रम का ये बयान साफ सीधा सबूत के तोर पर ये बयान करता है कि कैसे हर कंट्री चाहती है कि उसकी कंट्री से ट terrorism पनपता है और ये पनपता है कहीं न कहीं political parties की वज़ा से तो डॉनल्ड ट्रम के इस बयान ने Twitter पे काफी हंगामा खड़ा कर दिया है बहुत लोग इसको tweet कर रहे हैं और इस बयान से भक्तों को बहुत गुसा भी आ रहा है और Twitter पे काफी उल्टे-पुल्टे बयानात भी कर जैसे कि आप सभी जानते हैं डॉनल्ड ट्रम की इस विजट पे कुल चाट सो करोड खर्चा हुआ है और पाकिस्तान का नाम सुनना सबसे आखरी चीज थी दुनिया में जो BGP सुनना चाती होगी खैर आपकी क्या रहा है इस कॉमेंट करके बताएं इस बयान के बारे मिलत हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखें वीडियो कैसी लगी आपको कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में अब तक के लेपना गयालेकी.